होली की राग से कैसे किसी भी व्यक्ति को अपने वश में किया जाता है और क्या आप होली की राग से अपना आकर्शन या अपने व्यपार में धन की समस्य को दूर कर सकते हैं तो सादको अगर आप भी यह उपाय करना चाहते हो तो वीडियो को आन्त तक अवश्य देखें प्रियोग में आपका स्वागत है। होली के दिन होली पर बहुत से लोग अनेको तांत्र क्रियाएं करते हैं और उस दिन पूर्णिमा भी होती है तो आप समझ ही सकते हो कि होली की राख आपको तंत्र क्रिया में कितना असर दिखा सकती है। तो आप कहीं से भी होली की राख ले आईए और उस राख पर इस मंत्र का 21 बार जाप करके इच्छित व्यक्ति को खिला दीजिए। या फिर आप इस भस्म को उस व्यक्ति के सर पर भी गेर सकते हों। साध को अगर आप इस राख को खिलाते हो तो किसी मीठी चीज में ही देनी है और कम से कम तीन बार खिलानी है या उसके सर पर गेरनी है। और इस प्रियोग में जिस मंत्र का आपको जाप करना है वो इस प्रकार है। ओम नमो भगवती, मातंगेश्वरी, सर्व मुखरंजिनी, शर्वेस, महामाय मातंगी, कुमारी के नंद नंद, जिहवे, अमुक, स्वे कुरु कुरु स्वाह। साधकु यह मंत्र आपको नीचे डिस्कुप्शन में भी मिल जाएगा। और अगर आप अपने आखर्शन या वैपार में आने वाली परेशानी के लिए करना चाहते हो, तो आप होली की भस्म को किसी लाल कपड़े में एक सिक्का डाल कर एक पोटली बना ले। और इसे आप अपनी तिजोरी और पूजा कक्ष में भी रख सकते हो। साद को इस प्रियोग में भी आपको इसी मंतर का जाप करना है, जैसे कि बताया गया है मंतर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर किसी कारण वर्ष आपको होली की भस्म नहीं मिल पाती, तो आप हम उससे भी संपर कर सकते हैं। साद को ध्यान रहे, आप जिस भी होली का की राख लेकर आएंगे, वहाँ बारिश नहीं होनी चाहिए। अगर आपके प्रियोग से पहले उस जगा बारिश हो जाती है, तो इस प्रियोग का कोई भी फायदा नहीं होगा। तो आप शिगर ही इस प्रियोग को किजिए, आपका काम अवश्य ही बनेगा। तो साद को, आशा करता हूँ दी गई जानकारी से आप संतूष्ठ होंगे, और अगर आपको किसी भी चीज को समझने में कोई भी परेशानी आए, तो आप मुझे नीसंकोच संपर्क कर सकते हैं। मेरा संपर्क सुत्र आपको स्क्रीन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा। तो साद को, तंत्र विद्या से जुड़ने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, राधे राधे।